हेलो, इस वीडियो में हम चार फंक्शन के बारे में, clean function के बारे में और code function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम चार फंक्शन के बारे में जानेंगे। चार को करेक्टर बोला जाता है। चार फंक्शन का यूज़ करके हम किसी भी स्थान पर सिंबल ला सकते हैं। चार फंक्शन के द्वारा हम उन सिंबल्स को ढूंढ सकते हैं जो कि हमारे कीबोर्ड में नहीं है। तो यहाँ पे हम चार फंक्शन को करेंगे। ये यहाँ पे दिया गया है A S C I I code. तो यहाँ पे हम ये कोड लिखेंगे। तो A S C I I का मतलब होता है American standard code for information interchange. तो ये कोड हम यहाँ पे लिखेंगे और इनके आगे फिर यहाँ पे करेक्टर देखेंगे। तो यहाँ पे कुछ कोड लिखेंगे, जैसे यहाँ पे हमने 47 ये लिखा, इसके बाद नीचे 64, ये 64 ये लिखा, इसके बाद 149 ये लिखा, इसके बाद 153 ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे 36 ये लिखा, इसके बाद 37 ये लिखा। तो ये कोड हमने यहाँ पे कुछ लिखे। अब हम ये देखना चाहते हैं कि इनके आगे करेक्टर कौन से हैं। करेक्टर का मतलब यहाँ पे सिंबल कौन से आएंगे इनके, तो इनको हम यहाँ पे चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए हम यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे, इक्वल टू ये लिखेंगे, इक्वल टू लिखा, लिखने के बाद लिखेंगे चार, ये चार यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे इसके ऊपर, ये डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद ये कोड, हम ये कोड ये आगे दिया गया है चार, इसके बाद है नंबर, तो नंबर हम इस नंबर को सिलेक्ट करेंगे। ये 47 इसको सिलेक्ट किया, यहाँ पे ए थ्री सेल नेम ये आ गया 47 का। इसके बाद आगे ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो करेक्टर है ये स्लैश ये यहाँ पे आ जाएगा। तो ये, ये कोड जो है 47, इसका जो करेक्टर है यहाँ पे ये स्लैश है। अब अगले का कोड ये 64 कोड है, इसका हम करेक्टर देखना चाहते हैं कि इसका करेक्टर कौन सा है। इसके बाद 149 ये कोड है, इसका यहाँ पे करेक्टर देखेंगे। तो इनको देखने के लिए हम यहाँ पे ऊपर क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया, तो ड्रैग करने के बाद ये हमारे पास यहाँ पे करेक्टर आ जाएंगे। देखो ये 47 का यहाँ पे करेक्टर है स्लैश, इसके बाद 64 का करेक्टर है एड सिंबल, इसके बाद 149 का करेक्टर है यहाँ पे बुलेट, इसके बाद 153 का यहाँ पे करेक्टर है ट्रेडमार्क साइन। इसके बाद 36 का यहाँ पे करेक्टर है डॉलर। इसके बाद 37 का यहाँ पे करेक्टर है परसेंट। तो ये जो ए एस सी आई आई की कोड होते हैं ये जीरो से लेके 255 तक होते हैं। अगर हम यहाँ पे 256 लिखेंगे तो यहाँ पे वैल्यू एरर यहाँ पे आ जाएगी। तो ये देखो यहाँ पे हम करके देखते हैं, यहाँ पे 256 ये लिखा, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे ये वैल्यू एरर यहाँ पे आ जाएगी। तो सपोज़ करो हमने यहाँ पे कुछ और लिखा, जैसे 155 ये लिखा, एंटर प्रेस किया तो इसका ये है करेक्टर। इसके बाद यहाँ पे नीचे कुछ और भरते हैं, जैसे यहाँ पे 221 ये, इसके बाद एंटर प्रेस किया, इसका ये है। इसके बाद और कुछ भरते हैं यहाँ पे 150 ये, इसके बाद एंटर प्रेस किया, इसका ये है। इसके बाद यहाँ पे कोई और कोड लिखते हैं, जैसे 159 लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो इसका यहाँ पे करेक्टर ये आ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे हम करेक्टर यहाँ पे ला सकते हैं। इसके बाद आगे हम करेंगे clean function. तो यहाँ पे हम clean function के बारे में जानेंगे। तो clean function के द्वारा हम नॉन प्रिंटेबल करेक्टर को हटा सकते हैं। कभी हम इंटरनेट से कोई डेटा इंपोर्ट करते हैं और कुछ ऐसे करेक्टर आ जाते हैं जिनको हम प्रिंट नहीं करना चाहते, तो इसे clean function के द्वारा हम उन करेक्टर को हटा सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखो, ये मोहित यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे ये नॉन प्रिंटेबल करेक्टर यहाँ पे आ गया है और यहाँ पे ये नीचे फर्स्ट में ये यहाँ पे आ गया है और ये नीचे देखो यहाँ पे स्टार्टिंग में आ गया है और इसके बाद ये लास्ट में आ गया है। तो हम इनको हटाना चाहते हैं, तो इनको हटाने के लिए हम यहाँ पे clean function का यूज़ करेंगे। तो clean function को यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू चिन्ह ये लिखेंगे। लिखने के बाद यहाँ पे क्लीन लिखेंगे, ये क्लीन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आगे दिया गया है टेक्स्ट। तो अब कौन सा टेक्स्ट हमने यहाँ पे क्लीन करना है, तो ये मोहित यहाँ पे लिखा हुआ है, ये टेक्स्ट यहाँ पे हमने क्लीन करना है। तो क्लीन करने के लिए हम इस सेल के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो मोहित वाला ये सेल यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री, ये सेल नेम आ गया है। आने के बाद इसको यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो नॉन प्रिंटेबल करेक्टर था यहाँ से ये हट जाएगा। ये देखो ये यहाँ से हट गया। इसके बाद ये सेकंड है, यहाँ पे अमन, यहाँ पे स्टार्टिंग में यहाँ पे नॉन प्रिंटेबल यहाँ पे करेक्टर दिया गया है, इसको भी हटाना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे आलोक है, इसमें स्टार्टिंग में दिया गया है, लास्ट में दिया गया है, इसको भी हटाना चाहते हैं। तो इसको हटाने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे।
और इसको नीचे ड्रैग करेंगे। तो ड्रैग करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये नॉन प्रिंटेबल यहाँ से भी हट गया, ये मोहित यहाँ पे आ गया। तो इसके बाद ये देखो ये अमन यहाँ से ये स्टार्टिंग में दिया गया था, ये भी यहाँ से करेक्टर हट गया। ये ये देखो ये करेक्टर स्टार्टिंग में था अलोक के और लास्ट में भी था, ये भी यहाँ से हट गया। तो इस तरह से जो भी नॉन प्रिंटेबल करेक्टर है उनको हम clean function के द्वारा यहाँ से हटा सकते हैं। इसके बाद आगे हम code function के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे कोड, यहाँ पे शीट, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे code function को समझेंगे। ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसका जो ये फर्स्ट करेक्टर है इसका कोड यहाँ पे बताएगा। तो इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे, इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद कोड लिखेंगे, ये कोड यहाँ पे आ जाएगा। ये यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आगे दिया गया टेक्स्ट, इस टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, ये टेक्स्ट, इस सेल का नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। ए थ्री आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो 77 यहाँ पे आ जाएगा। तो ये जो मोहित यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये जो फर्स्ट करेक्टर है ये एम, तो एम जो 77 कोड है, 77 कोड में ये एम लिखा होगा। तो इसको चेक करने के लिए हम यहाँ पे सभी कोड लिखेंगे, 0 से लेके 255 तक यहाँ पे कोड लिखेंगे। ये देखो ये चेक करेंगे कि ये जो 77 है उसमें ये एम ये करेक्टर है कि नहीं है। तो यहाँ पे 1 लिखा, 1 लिखने के बाद सभी कोड लिखेंगे, ये 2 लिखा और लिखने के बाद इसको हम नीचे 255 तक यहाँ पे ले जाएंगे। ये 1 से लेके 255 कोड हमने यहाँ पे लिखा। इनके करेक्टर देखेंगे कि इस कोड के करेक्टर क्या है। तो करेक्टर देखने के लिए यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद करेक्टर, ये देखो ये 4 यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, इस नंबर पे क्लिक किया 1 पे, इसके बाद ब्रैकेट बंद की, ये देखो नंबर, इसके बाद ब्रैकेट बंद है, यहाँ पे ब्रैकेट बंद की। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद इसको भी फिर यहाँ पे ड्रैग करेंगे 255 तक, ये नीचे ड्रैग किया, ये देखो 255 यहाँ तक ड्रैग किया। अब हम ये चेक करेंगे, इसके बाद हम ये चेक करेंगे ये जो कोड यहाँ पे एम का आ रहा है 77, तो यहाँ पे ये 77 है कि कुछ और है। तो इसको देखने के लिए हम 77 पे जाएंगे। ये देखो यहाँ पे ये 77 है, तो ये 77 जो कोड है इसका जो करेक्टर है यहाँ पे एम है। तो ये देखो इसका भी ये एम, ये जो फर्स्ट करेक्टर है ये 77 है। इसके बाद इन सभी का चेक करेंगे, ये जो फर्स्ट यहाँ पे करेक्टर दिया गया है एस है, इसके बाद ए है, इसके बाद सी है, इसके बाद ए है, इसके बाद जे है, आर है, इन सभी के कोड यहाँ पे देखेंगे। तो कोड देखने के लिए हम यहाँ पे 77 पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ड्रैग करने के बाद ये देखो ये सभी के कोड यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये एस जो है, ये जो कोड है 83, तो 83 जो कोड है ये यहाँ पे दिया गया है करेक्टर एस। तो इसको चेक करने के लिए हम 83 यहाँ पे जाएंगे। ये देखो 83, तो 83 यहाँ पे ये देखो 83 में ये एस यहाँ पे करेक्टर है, तो ये 83 का आ गया। इसके बाद इसके बाद यहाँ पे ये ए दिया गया है, फर्स्ट करेक्टर ए है, तो इसका जो कोड है यहाँ पे 65 है। तो इसको देखने के लिए हम फिर यहाँ पे 65 पे जाएंगे, ये 65 कोड पे जाएंगे। तो ये देखो ये जो 65 करेक्टर है इसमें अपर केस में ये ए यहाँ पे करेक्टर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे हमने मोहित लिखा हुआ है। मोहित का ये जो फर्स्ट करेक्टर है ये कैपिटल में लिखा हुआ है। अगर हम इसको स्मॉल में करेंगे एम को, तो यहाँ पे ये कोड ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। तो इसको हम करके देखते हैं। यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे स्मॉल में एम लिखा, ये एम लिखा। जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये कोड चेंज हो जाएगा। ये देखो जब हमने एंटर प्रेस किया तो ये कोड यहाँ पे 109 ये चेंज हो गया। तो अब हम ये देखेंगे कि 109 कोड का ये जो करेक्टर है स्मॉल में एम है कि नहीं है। तो इसको देखने के लिए हम फिर ये कोड देखेंगे 109, ये देखो 109, तो ये 109 है, तो 109 इसका जो करेक्टर है ये स्मॉल एम है। तो code function के द्वारा हम ये जान सकते हैं कि टेक्स्ट का फर्स्ट करेक्टर का कोड क्या है। तो इस वीडियो में हमने करेक्टर फंक्शन के बारे में, clean function के बारे में और code function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।